Welcome दोस्तों, आप लोगों को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज बात करेंगे FAR VS MAL T ten match के बारे में। उससे पहले देख लेते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल, जिस पे आप लोग देख सकते हैं जितने सारे मैच कवर हो रहा है टी टेन का, सारे के सारे अल्ट्रा आ रहा है, ठीक है। और ट्वेंटी एट के मेंबर्स है इधर, सारे के सारे प्रॉफिट में है। और ग्रैंड लीग टीम भी दे दिया जाता है इधर। आपको अगर ग्रैंड लीग टीम और विनिंग टीम चाहिए, अगर लॉस कवर करना है हमेशा की तरह, तो आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, जिसका लिंक मैं यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप लोग देख सकते हो इधर में जाके यहाँ पे अगर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन में इधर लिंक मिलेगा, आप लोग ये इसमें क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हो। तो अभी बात करते हैं टॉपिक के बारे में, ठीक है। ये मैच खेला जाएगा शाम को सात बजे तीस मिनट पर और सेम ग्राउंड स्पेन में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट सेम ही है, बैट्समैन और बॉलर दोनों को इक्वली मदद मिलता है। टी टेन में स्पेशली बॉलर्स को, बॉलर्स का महत्व बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि अगर वो एक दो विकेट ले लेगा तो बैट्समैन की तुलना बहुत ज़्यादा पॉइंट दे देता है, ठीक है। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना कि जो बंदा दो बार डालेगा उसको लेने की। फिर एवरेज स्कोर की अगर बात करें नाइन्टी से हंड्रेड तक होता है। अगर when इस वेन्यू में टोटल 102 मैच खेला गया, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है 49 मैच और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीता है 52 मैच और नो रिजल्ट एक मैच था। तो मतलब सेम ही है सब कुछ, कुछ खास नहीं है इसमें। तो चलिए अभी बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम के बारे में। इसमें से विकेट कीपर सेक्शन में जे पार्चर्ड, जो कि बहुत नीचे बॉलिंग बैटिंग करने आ रहा है, बॉलिंग भी नहीं कर रहा है, तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये फारूक ओपन कर रहा आ रहा है, लेकिन लास्ट थ्री मैच फ्लॉप गया है, आप लोग देख सकते हो। इसमें पाँच रन बनाया, इसमें सात और इसमें डाक हुआ था, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट रहेगा, ओपन करने आएगा और आप लोग अगर चाहो तो ले सकते हो, ठीक है। जे पोपट जो कि बहुत नीचे बैटिंग करने आ रहा है और विकेट कीपर करेगा एमएल टीम की तरफ से। ए ट्राइब, ए ट्राइब ने फर्स्ट अपने फर्स्ट मैच में ओपन करने आया था, दो बार बॉलिंग भी किया था, लेकिन उसके बाद बॉलिंग नहीं किया था, लेकिन ओपन करने आ रहा है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा अपने सिंगल लीग के लिए, बहुत अच्छा बैट्समैन भी है, ठीक है। ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइज भी ट्राई कर सकते हो ये ट्राइब को। फिर यहाँ से बात करें अगर सी परचट के बारे में, तो सी परचट तीन या चार नंबर पर बैटिंग करने आएगा अपनी टीम के लिए और परफेक्ट दो ओवर डालेगा, ठीक है। तो ये भी अच्छा ऑप्शन रहेगा सिंगल लीग में कैप्टन वाइज देने के लिए। फिर अगर जेठ शाह खेलेगा, पिछले मैच नहीं खेले थे, लेकिन अगर खेलेगा तो बहुत अच्छा पिक रहेगा, क्योंकि जेठ शाह और यू फारूक ओपन कर सकता है। अगर आप लोग यू फारूक को ड्रॉप कर, करना चाहते हो तो जेठ शाह को आप लोग ले सकते हो, क्योंकि अगर खेलेगा तो अच्छा खेलेगा मुझे लगता है। सी गिब एक बार डाला था पिछले मैच में और बहुत नीचे बैटिंग करने आ रहा है, तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एस अली भी बहुत नीचे बैटिंग करने आ रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। और सी ग्रैंड शील्ड के बारे में अगर बात करें तो ये बंदा बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है, लेकिन पिछले मैच खेले थे और बस बैटिंग ही किए थे, तीन नंबर पे आके फोर्टी फोर रन बना के चला गया, ठीक है। आप लोग यहाँ देख सकते हो, बॉलिंग नहीं किया था एक भी ओवर, लेकिन ये बंदा बॉलिंग कर सकता है।
और ये सिंगल लीग के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा कैप्टन वाइस के लिए, ठीक है। ए जाइब ए जाइब इस टीम का सबसे अच्छा बॉलर है, ठीक है। ये डेथ ओवर में बॉल करता है, डेथ हमेशा डेथ ओवर में विकेट मिलता है, लास्ट ओवर में दो तीन विकेट ले जाता है और बैटिंग करने भी तीन चार नंबर पे आएगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा अपने सिंगल लीग कैप्टन वाइस के लिए। एम शाहिद एम शाहिद अगर मुझे लगता है नहीं खेलेगा, ठीक है। जे स्मिथ पाँच या छः नंबर पे आ रहा है और उतना कुछ खास नहीं कर सका अभी तक, तो इसका भी ड्रॉप कर दो। Jet type jet type open करने आएगा, बहुत अच्छा बैट्समैन है और लास्ट मैच में एक बार डाला था जिसके उसके बॉल पर एक कैच भी ड्रॉप हुआ था, लेकिन उसके बॉल देखकर ऐसा लगा मतलब कुछ खास नहीं है उसके बॉल पे, ठीक है। बॉलिंग नहीं मिलने का चांस ज़्यादा है, लेकिन ओपन करेगा इसलिए इंपॉर्टेंट रहेगा। और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस भी दे सकते हो क्योंकि अच्छा बैट्समैन है ये। यहाँ से जे शर्मर ये तीन नंबर पर बैटिंग करने आएगा और आप लोग देख सकते हो लास्ट मैच में एक बार डाला था, फिर इस मैच में एक भी बार नहीं डाला था, लेकिन इस मैच में पाँच बॉल डाला था क्योंकि रिचर्डसन को चोट आ गया था, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि तीन नंबर बॉलिंग करने बैटिंग करने आएगा और बॉलिंग भी कर सकता है एक दो बार। ए इकराम, इसका सिलेक्शन हाई है लेकिन मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि ये बहुत नीचे बैटिंग करने आ रहा है और बॉलिंग भी नहीं कर रहा है, ठीक है। फिर नवीद नवीद भी कुछ खास नहीं कर सका अभी तक। डब्ल्यू परचार्ड ने लास्ट मैच में एक बार डाला था और एक विकेट भी लिया था, लेकिन ये हर मैच में बॉलिंग नहीं डालने वाला है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो ये इसमें एक भी बार बॉलिंग नहीं डाला था और बैटिंग भी नहीं मिला था, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। औसिम सरवार, औसिम सरवार अपने टीम के लिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हो तीन चार नंबर पर बैटिंग करने आएगा और दो ओवर डालेगा। ये देख लीजिए फर्स्ट ये मैच में भी दो ओवर डाला था, फिर इस मैच में एक ओवर डाला था पाँच रन बना के, फिर इस मैच में कितने एक बार डाला था, देख लीजिए आप लोग। हर मैच में ये बंदा एक या दो बार डाल देगा, तो इसका सिलेक्शन बहुत कम है लेकिन ये बंदा इंपॉर्टेंट रहेगा। और आप चाहो तो सिंगल लीग में कैप्टन वाइस दे सकते हो क्योंकि ओपनर के बैट्समैन अगर फ्लॉप जाएगा तो ये आके खेल सकता है और दो बार बॉलिंग भी करके देगा आपको। तो ये ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस का बहुत अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। सिंगल लीग में आप लोग ट्राई कर सकते हो। फिर यहाँ से केनमैन, केनमैन का सिलेक्शन भी बहुत कम है लेकिन इसका भी देख लीजिए, ये चार नंबर पर बैटिंग करने आ रहा है और एक दो बार बॉलिंग भी कर रहा है हर मैच में, देख लीजिए एक बार एक बार करके डाल रहा है। तो आप लोग चाहो तो ले सकते हो ग्रैंड लीग में। एस माइसम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये भी बॉलिंग कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, दो बार प्रॉपर बॉलिंग कर रहे हैं, दो ओवर आप लोग देख सकते हो, और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन कर सकता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा अपनी टीम के लिए। फिर यहाँ से बात करें तो आर पाल्मर, आर पाल्मर बहुत ही अच्छा बॉलर है और इसको चाहो तो ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस भी दे सकते हो। ए महमूद अगर खेलेगा तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी अच्छा बॉलर है, ठीक है। एम अदनान, ये इसका सिलेक्शन बहुत लो है, आप लोग देख सकते हो सोलह परसेंट है, लेकिन आप लोग देख लीजिए इधर ये बंदा हर मैच में दो बार डाला है, ऊपर दो बार डाला है, फिर इस मैच में, इस मैच में भी दो बार डाला है, इस मैच में, इसमें एक बार डाला था, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो हर मैच में एक या दो बार डाल रहा है यार, कभी भी विकेट ले सकता है, ठीक है। तो इसको आप लोग सिंगल लीग में पंत एज अ पंत ही पंत ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये विकेट ले सकते हैं कभी भी। टी टेन में क्या होता है, कौन कब विकेट लेगा ये किसी को नहीं पता। फिर एन एन शहजाद, एन शहजाद अपनी टीम के लिए तीन या चार नंबर बैटिंग करने आएगा और बॉलिंग करेगा प्रॉपर दो ओवर। तो सिंगल लीग के लिए कैप्टन भाई इसका बहुत अच्छा ऑप्शन है। जी रिचर्डसन पहले मैच में चोट आ गया था, फिर सेकंड मैच में दो ओवर डाला था, थर्ड मैच में एक ओवर डाला था, ठीक है। तो आप लोग चाहो तो ले सकते हो। जे रिचर्डसन फर्स्ट मैच में थ्री विकेट लिया था, फिर सेकंड मैच में एक ओवर डाल के एक विकेट लिया था और लास्ट मैच नहीं खेले थे, लेकिन जो भी मैच खेले थे उसमें विकेट लिया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। पी के एम ये भी कुछ खास नहीं कर सका अभी तक। तो अभी के लिए जो ड्रीम इलेवन टीम रहेगा हमारा ये रहेगा। यहाँ से मैं ये ट्राइब को लूँगा और आप लोग चाहो तो ये यू फारूक को भी ले सकते हो क्योंकि ओपन करने आएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं सी पार्चर्ट, सी ग्रैंडशील्ड, ए जाइब और जेड ट्राइब को ले रहा हूँ, देख लीजिए आप लोग। फिर यहाँ से मैं माइसम ओपन करने आएगा और सरवर, इन दोनों को, और ये इसको ले रहा हूँ अभी के लिए, ठीक है। अभी के लिए इसको ले रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो। ए इकराम का सिलेक्शन बहुत हाई है, लेकिन ये बैटिंग बहुत नीचे करने आ रहा है, यहाँ से इतना इंपॉर्टेंट कोई नहीं है। फिर अगर बात करें तो R Palmer, N Shahzad, J Richardson और आप लोग एम अदनान गोंदल को भी ले सकते हो यहाँ से। रुक जाइए एक सेकेंड, आप लोग आप चाहो एम सरवर या ए अदनान गोंदल दोनों में से एक को ले सकते हो, क्योंकि ये भी दो बार डालेगा और, और एम एम वसीम भी एक दो बार डाल देगा, तो दोनों ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हालांकि सिलेक्शन बहुत लो है, लेकिन ये पंत पिक हो सकता है अपनी टीम के लिए। तो अभी के लिए मैं एम अदनान गोंदल के साथ जा रहा हूँ और जे रिचर्डसन के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए मेरा कैप्टन रहने वाला है यहाँ से सी ग्रैंडशील्ड और वाइस कैप्टन में ए जाइब को दे रहा अभी के लिए, ठीक है। तो ये देखिए मेरा टीम है, इसमें से एम एल टीम से ए जाइब, एम एस माइसम, एन साजद, ए गोंदल चारों बॉलिंग करेगा और सी ग्रीनशील्ड भी बॉलिंग करेगा मुझे लगता है, क्योंकि इसका पास्ट रिकॉर्ड बहुत अच्छा है बॉलिंग में। और इसके टीम से सी परचट, जे सनमर, आर पलमर और जे रिचर्डसन, ये चारों बॉलिंग करेगा और जे ट्राइब भी बॉलिंग कर सकता है। और ये ट्राइब फर्स्ट मैच में दो बार डाला था, लेकिन फिर दो मैच में बॉलिंग नहीं किया था, लेकिन ये भी बॉलिंग कर सकता है, ठीक है। अगर बैटिंग करे तो ए ट्राइब और जेड ट्राइब ओपन करने आएगा, फिर सी परचट, सॉरी फिर आएगा तीन नंबर पे आएगा यहाँ से जे शर्मर, फिर सी परचट आएगा, फिर आएगा छः नंबर पे आएगा आर परमार, ठीक है। तो इसका इन टीम से बैटिंग हो गया। फिर यहाँ से इस टीम का बात करें तो यहाँ से एस माइसम और ये जाइब भी ओपन करने आ सकते हैं और सी गेंसिल या कोई और भी आ सकता है, ये फारूक भी आ सकता है। तो यहाँ से ये एस माइसम और फारूक आएगा, फारूक को मैंने नहीं लिया, एस माइसम है। तीन नंबर पे आएगा सी गेंसिल, फिर ए जाइब, फिर एन शहजाद, मतलब ये चारों बैट्समैन हो गए इन तीनों तीनों फर्स्ट पांच बैट्समैन से चार बैट्समैन हो गया ये, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मिलेगा आपको टेलीग्राम में, जिसका लिंक मैं यूट्यूब डिस्क्रिप्शन और यूट्यूब कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप लोग ज्वाइन हो सकते हो। और एक बात, नेक्स्ट जो भी वीडियो आने वाला है उसमें से एक वीडियो से मैं गिव अवे देने वाला हूँ, तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करना अपडेट के लिए, ठीक है। चलिए।